वेलकम बैक दोस्तों। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने क्विक बार में कोई आइकॉन अपने ऐड कर सकते हैं, कोई भी टूल अपने पसंद के यहाँ पे आप कैसे ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ ऑलरेडी देख सकते हो कि सेव का ऑप्शन मिला है, अंडू का ऑप्शन मिला है एंड यहाँ पे आपको एक रेडू का ऑप्शन मिला है। तो गाइज जैसा कि मैं आपको स्टेप गिना देता हूँ, अगर आपको कोई भी फाइल सेव करनी है तो सिंपली सबसे पहले आप फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे स्टेप नंबर वन, देन उसके बाद यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक करेंगे स्टेप नंबर टू, उसके बाद आप यहाँ पे ब्राउज के ऊपर क्लिक करेंगे स्टेप नंबर थ्री, देन आप अपनी कोई भी फाइल सेव कर सकते हैं। मतलब आपको तीन स्टेप यहाँ पे फॉलो करने पड़ेंगे। और सिंपली दोस्तों मैं यहाँ पे ये क्लिक करूँगा, ओनली वन क्लिक, देन मेरे डायरेक्टली सेव एज का कॉलम यहाँ पे खुल जाएगा और स्टेप नंबर वन सिर्फ एक ही क्लिक में दोस्तों मैं डायरेक्टली अपने फाइल सेव कर सकता हूँ। तो गाइस सिंपली मैं यहाँ पे अब बैक कर देता हूँ, बताता हूँ आप अपने मनपसंद के आइकॉन यहाँ पे कैसे रख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप दोस्तों एक स्लाइड बार दिख रहा होगा, customize quick access tool bar, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि कोई भी आपको न्यू फाइल ओपन करनी है तो उसका आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं क्विक टूल बार में। आपको ईमेल का शेयरिंग के लिए ऑन करना है तो आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। आपको स्पेलिंग चेक का यहाँ पे रखना है तो स्पेलिंग चेक का भी रख सकते हैं। क्विक प्रिंट आपको रखना है तो क्विक प्रिंट भी रख सकते हैं। प्रिंट प्रीव्यू एंड प्रिंट इसको हम यहाँ पे रख देते हैं एंड यहाँ पे मैं क्विक प्रिंट रख देता हूँ। डायरेक्टली दोस्तों आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको जो टूल अच्छे लगते हो, जो आपके रेगुलर यूज़ में हो, वो सबको आप यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं दोस्तों। तो गाइस ये तो हो गया कि आप डायरेक्टली यहाँ से कैसे रख सकते हैं, बट यहाँ पे बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जिनका ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो उन टूल्स को आप कैसे प्लेस कर सकते हैं। तो एग्जांपल लेते हैं दोस्तों फॉर्मूलाज में कि हमको ये ऑटो सम का टूल ऊपर प्लेस करना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे मेरे को ऑप्शन मिल जाएगा add to quick access bar. जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा दोस्तों मेरा ये टूल ऊपर क्विक एक्सेस बार में ऐड हो चुका है। इसी टाइप से दोस्तों आप देखिए कौन से टूल आपके डेली यूजेस में होते हैं। अगर आपने पहले भी Excel कभी यूज़ किया हुआ हो तो आप देखिए, जानिए कि कौन-कौन से टूल आपके रेगुलर यूज़ में होते हैं, उन सबको आप यहाँ पे क्विक एक्सेस बार में सेव कर सकते हैं, क्विक एक्सेस बार में उसे पिन अप कर सकते हैं दोस्तों। तो गाइस इस वीडियो के लिए बस इतना ही। जल्दी मुलाकात होगी आपसे हमारी नेक्स्ट क्लास में।